Hello students, welcome to our channel Solution Pharmacy. तो जैसा आप जानते हैं अपन medicinal chemistry का यूनिट फोर कर रहे थे। आइए अगला टॉपिक पढ़ते हैं। हमारा अगला टॉपिक है बार्बिट्यूरिक एसिड डेरिवेटिव्स। देखिए बार्बिट्यूरिक एसिड डेरिवेटिव्स, इनको हम लोग एक और वर्ड बोलते हैं बार्बिट्यूरेट्स। ये बार्बिट्यूरेट्स जो हैं ये बार्बिट्यूरिक एसिड के क्या है, डेरिवेटिव्स हैं। ये ड्रग्स जो हैं ये आपके हिप्नोटिक नेचर के होते हैं और इनको हिप्नोटिक कौन बनाता है, इनको हिप्नोटिक जो है वो अराइल या अल्काइल रेडिकल बनाते हैं जो कि फिफ्थ नंबर ऑफ कार्बन पर अटैच होते हैं। फिफ्थ नंबर ऑफ कार्बन पर ये कैसे अटैच होते हैं, हाइड्रोजन को रिप्लेस करने के बाद अटैच होते हैं। ऐसे जो डेरिवेटिव्स हैं इनका और एक नाम है टू फोर सिक्स, तीन बार हो गया तो ट्राई ऑक्सो मतलब ये ऐसा double bond O, hexa, hexa six membered ring के लिए, हाइड्रो मतलब एच रहेगा है ना ओ के साथ में। अब पिरिमिडीन, पिरिमिडीन की रिंग रहेगी। ये क्या करते हैं, ये रिवर्सिबली डिप्रेस करते हैं किसको, सारे के सारे एक्साइटेड टिश्यूज को। हमारी बॉडी के जितने भी एक्साइटेड टिश्यू हैं उन सबको ये डिप्रेस कर देते हैं, उन सब की एक्टिविटी को ये डिप्रेस कर देते हैं। और इनका प्रिपरेशन कैसे होता है, तो मेलोनिक एसिड और यूरिया, मेलोनिक एसिड और यूरिया के डेरिवेटिव्स को आप कंडेंस करते हैं, इनको छोटा करते हैं, एक दूसरे में मिलाते हैं तो एक नए प्रकार के डेरिवेटिव बनते हैं। They are known as barbituric acid derivatives. ये जो बार्बिट्यूरेट्स हैं ये स्टूडेंट्स कैसे होते हैं, एक तरीके से आप बोल सकते हैं they are cyclic acyl containing derivatives made up of urea. और अपन को नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये कैसे होंगे, एसिडिक नेचर के होंगे। इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन किस प्रकार का होगा, तो इनका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो इस तरह का होगा कि जो बार्बिट्यूरेट्स हैं ये बाइंडिंग प्रमोट करते हैं किसकी, बेंजोडाइजापीन की, किसके साथ में, गाबा ए रिसेप्टर्स के साथ में। और ये जो बार्बिट्यूरेट्स हैं इनका और एक काम क्या है, ये बढ़ावा देते हैं किसको, गाबा इंड्यूस्ड क्लोराइड करंट्स को, जो क्लोराइड आयन का जो फ्लो है उसको बढ़ावा देते हैं। कौन सा वाला क्लोराइड आयन का फ्लो, जो गाबा रिसेप्टर की वजह से हुआ हो। इससे क्या होता है कि जैसे फ्लो बढ़ा तो चैनल की जो ओपनिंग है वो फूट जाती, टूट जाती। जैसे मान लीजिए ये एक पाइप है स्टूडेंट्स, इसमें खूब फोर्स से पानी आ रहा है, तो खूब फोर्स से लगातार पानी आएगा तो क्या होगा, ये वाली जो ओपनिंग थी ये इस तरह से ऐसे रप्चर हो जाएगी, फट जाएगी, है ना, बर्स्ट आउट हो जाएगी। उसी तरह से जो मान लीजिए हमारी बॉडी में क्लोराइड आयन का, न्यूरॉन्स में क्लोराइड आयन का एकदम तेजी से फ्लो बढ़ रहा है, तो क्या होगा, जो ये ओपनिंग थी जो क्लोज्ड थी अभी वो ऐसे फूट के क्लोराइड आयन निकल। यहाँ पर क्या होगा कि जो अल्फा और बीटा सब यूनिट्स हैं गाबा रिसेप्टर के, वो रिक्वायर्ड होंगे हमको इस एक्शन के लिए। जैसे ही हमारा क्लोराइड आयन का कंडक्टेंस जो है वो बढ़ेगा, क्लोराइड आयन का कंडक्टेंस यानी कि फ्लो बढ़ेगा, तो हमारा जो एगोनिस्ट नेचर है वो कैसा हो जाएगा, वो एक्टिवेट हो जाएगा। यानी कि जो हमारा मेन है बार्बिट्यूरिक एसिड का एगोनिस्ट प्रॉपर्टी जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक बेसिक मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है कि जिस हिसाब से आपके बार्बिट्यूरिक एसिड ड्रग्स काम करते हैं। आइए कुछ ड्रग्स पढ़ते हैं हम। पहला ड्रग है Barbital, इसका सिनोनिम है बार्बीटोन। ये देखिए स्टूडेंट्स, ये बेसिक स्ट्रक्चर है आपका। देखिए अपन ने तीन बार वर्ड लगाया था ऑक्सो, ट्राई ऑक्सो, एक ऑक्सो, दो ऑक्सो, तीन ऑक्सो। ठीक है, कार से आप नाम समझ सकते हैं। अच्छा, इसके बाद देखिए ये वाली जो रिंग है एन एन वाली, दैट इज फॉर पायरिमिडीन, है ना। इधर आपके पास दो बार इथाइल है तो डाई इथाइल, है ना। तो इस प्रकार से ये इसका नाम बन गया। ये जो ड्रग है they are white crystalline powder, वो कलरलेस होते हैं। इसके बाद ये सॉल्यूबल होते हैं किसमें, बॉइलिंग वाटर में, अल्कोहल में, स्लाइटली सॉल्यूबल होते हैं वाटर में। और अगर आप इसको वाटर में सॉल्यूबलाइज करा दें तो एक सॉल्ट बनेगा, है ना। कैसा सॉल्ट बनेगा स्टूडेंट, जैसे मान लीजिए अपन एक बेसिक चीज जानते हैं कि जब भी अपन लोग एसिड और बेस को रिएक्ट कराते हैं तो अपन को मिलता है सॉल्ट और वाटर, है ना। बस सेम रिएक्शन यहाँ पर भी होगा। एसिड, बार्बिट्यूरिक एसिड अपने आप में एसिडिक नेचर हो गया, barbituric acid plus base, base के नाम से आप NaOH ले लीजिए। अब यहाँ पर जो सॉल्ट आपको बन के मिलेगा वो आपका कैसा हो जाएगा, वो सॉल्ट आपका जो है स्टूडेंट्स वो वाटर सॉल्यूबल नेचर का सॉल्ट होगा। ठीक है, तो ये किसकी स्पेशल प्रॉपर्टी है कि ये नॉर्मल अपना जो एसिड बेस रिएक्शन है न्यूट्रलाइजेशन वाला उसको ओबे करता है। मैकेनिज्म किस प्रकार का है कि ये सीएनएस को इनहिबिट करता है, हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम को थोड़ा सा रोकता है, इनहिबिट करता है। उससे क्या होता है कि हमारा जो डिप्रेशन है वो कॉज हो जाता है, किसी भी पेशेंट को डिप्रेशन हो जाता है। कैसे हो जाता है? By stimulating the inhibitory neurotransmitter.
यानी कि जो इनहिबिशन करने वाले न्यूरोट्रांसमीटर थे, दैट मीन्स जो गाबा रिसेप्टर्स थे, जो गाबा था, उसको ये क्या कर देते हैं, इनहिबिट करते हैं। फिर इससे हमारा सीएनएस इनहिबिट हो जाता है और डिप्रेशन कॉज हो जाता है। स्टोर क्या करते हैं, well closed air tight container में, प्रोटेक्टेड फ्रॉम लाइट। ये एक प्रकार का बहुत पावरफुल हिप्नोटिक है जो कि इंसोम्निया के ट्रीटमेंट में यूज होता है। दूसरा इसका यूज है एपिलेप्टिक सीजर, जो एपिलेप्टिक है, एपिलेप्सी की कंडीशन है, उसमें यूज होता है। आइए स्टूडेंट्स हम लोग सिंथेसिस देखते हैं। देखिए हम लोग स्टार्टिंग में ही पढ़े कि यूरिया के डेरिवेटिव्स और मेलोनेट के डेरिवेटिव, मेलोनिक एसिड के डेरिवेटिव्स, उनसे हम लोगों का बार्बिट्यूरिक एसिड कंपाउंड बनता है। तो यहाँ पर अपन ने ले लिया मेलोनेट और ये हो गया यूरिया। आप इस स्ट्रक्चर को थोड़ा बड़ा कीजिए, एन, इसके साथ एक एच और एक एच, ऐसा ही रिपीट, एन उसके साथ एक एच और एक एच, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास है di ethyl two two di ethyl malonate, है ना। यहाँ पर आप देखिए C two H five O, C two H five O, ये निकाला सी टू एच फाइव ओ और इसके साथ में एक H, C two H five O H, एक मॉलिक्यूल, फिर सी टू एच फाइव ओ और एक और H, C two H five O H, ये इस प्रकार से आपको मिल गया दो C two H five O H, ठीक। अब यहाँ पर हमारे पास क्या बच गया, एक एन जिसके पास एक एच है और एक खाली बॉन्ड है। सिमिलरली एक और एन, उसके साथ भी एक एच है और एक खाली बॉन्ड है। ये खाली बॉन्ड और ये खाली बॉन्ड, इन दोनों को हमने सेटिस्फाई कराना है। कैसे कराएंगे, ये ओ अलग हो गया तो ये कार्बन के पास भी एक डेफिशिएंट बॉन्ड है और इस कार्बन के पास भी एक डेफिशिएंट बॉन्ड है, आप उनको आपस में कनेक्ट करा दीजिए। अब ये जो स्ट्रक्चर आपको मिल रहा है that is known as barbitone. ये है स्टूडेंट जो शेयर्ड बॉन्ड बनी है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में, इससे प्रिपेयर होता है हमारा ड्रग बार्बी। नेक्स्ट ड्रग अपने सिलेबस में है, वो हमारा अगला ड्रग है स्टूडेंट्स फिनोबार्बिटोन। फिनोबार्बिटोन के स्ट्रक्चर में क्या होता है, five ethyl five phenyl barbituric acid, है ना। तो ये एक जो ग्रुप स्टूडेंट्स ये होता है आपका सी सिक्स एच फाइव, है ना, C six H five C two H five, ये हो गया आपका five ethyl five phenyl barbituric acid. Properties वही है आपकी, white crystalline powder, freely soluble in water, soluble in alcohol, alkali hydroxide मतलब एल्कली हाइड्रोक्साइड, इस तरीके से, है ना। फिर अमोनिया एन एच थ्री इसमें सॉल्युबल है, ये एक हाइग्रोस्कोपिक नेचर का सब्सटेंस है। और इसके बाद में इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन किस प्रकार का है कि ये हमारे गाबा रिसेप्टर को स्टिम्युलेट करता है, बढ़ा देता है और हमारे सीएनएस का डिप्रेशन कॉज करता है। Storage well closed air tight container है, प्रोटेक्टेड फ्रॉम लाइट, यूज है sedative, hypnotic, anti epileptic drug.
देखिए जैसे मान लीजिए जॉन्डिस का केस है, किसका, न्यूनेटल का, मतलब न्यू बॉर्न बेबी का जॉन्डिस का केस है, तो वो केस में जो हाइपर बिलीरुबिन का जो कंडीशन डिसबैलेंस हो गया है उसको ठीक करने के, बढ़े हुए हाइपर बिलीरुबिन को रिड्यूस करने, कम करने के लिए इस ड्रग का यूज होता है। इसमें एक आप साइड इफेक्ट ध्यान देंगे कि जैसे मान लीजिए आपके ड्रग का ओवरडोज हो जाता है तो इससे कोमा हो सकता है, पेशेंट कोमा में जा सकता है, उसका रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होता है, रेस्पिरेशन जो है वो कम हो सकता है, हाइपोटेंशन हो सकता है, या तो कार्डियोवास्कुलर कोलैप्स हो सकता है, या तो किडनी फेलियर, रीनल फेलियर, इनमें से कोई भी चीज। आइए आगे देखते हैं। हमारा जो थर्ड ड्रग है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, that is Mephobarbital. इसका और एक नाम है मिथाइल फिनोबार्बिटोन। ये जो ड्रग है इसमें एक चेंज है, ये H जो है that is replaced by C H three group, otherwise ये सब सेम है। तो इसकी जो प्रॉपर्टी है कैसा है, वाइट है, क्रिस्टलाइन पाउडर है, ये ओडरलेस है, बीटर टेस्ट है। देखिए एसिडिक टू लिटमस, ऑब्वियस सी बात है एसिडिक ड्रग्स हैं, एसिडिक टू लिटमस होंगे, that means blue litmus will turn, soluble in water है, soluble in alcohol, chloroform, alkali hydroxide, alkali carbonate. से मैकेनिज्म, ये एक नॉन सेलेक्टिव सीएनएस डिप्रेसेंट है, मतलब इसको बस इतना पता है कि सीएनएस को डिप्रेस करना है, तो ये सीएनएस से जितनी भी कनेक्शन है सब बिल्कुल कनेक्शन को डिप्रेस कर देगा, इसको मालूम नहीं इसको करना है उसको नहीं करना, नॉन सेलेक्टिव नहीं। का काम क्या है आपका, गाबा रिसेप्टर को स्टिम्युलेट करना, बढ़ा देना, है ना, और जो चैनल की ओपनिंग है उसको लंबे समय तक रखना, बढ़ा के रखना, थोड़ी देर की जगह ज्यादा देर तक चैनल को ओपन रखना। कौन सा चैनल, क्लोराइड आयन। स्टोरेज कैसा है, well closed air tight container, protected from light. Storage strong है, sedative, mild hypnotic, anticonvulsant, relief of anxiety, tension, anti epileptic, sleep induce करता है और ड्राउजीनेस प्रोवाइड करता है। के बाद नेक्स्ट ड्रग है amobarbital. इसका और एक नाम है अमाइलोबार्बिटोन। ये देखिए ये स्ट्रक्चर है, बाकी सब सेम है, यहाँ पर एन एच एन एच है, ये एक साइड चेन एडजेसेंट अटैच हुई है, है ना, आइसोपेंटाइल, बाकी सब सेम है। सिमिलरली ये व्हाइट कलर का क्रिस्टलाइन पाउडर है, थोड़ा सा टेस्ट में बिटर है, कड़वा है, कोई ओडर नहीं है, वाटर में सॉल्यूबल है, फ्रीली सॉल्यूबल है, बेंजीन में सॉल्यूबल है, बेसिक हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन में, मतलब वही बेस के जो NaOH KOH type solutions है, उन सब में ये सॉल्यूबल है। सिमिलर प्रॉपर्टीज हैं स्टूडेंट्स, जैसे कि एसिडिक ड्रग है तो बेसिस के साथ न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन देंगे, बस वही प्रॉपर्टी है। अब इसके बाद जैसे हम मैकेनिज्म की बात करें तो ये जो गाबा रिसेप्टर्स हैं इनका ड्यूरेशन बढ़ा देता है ये ड्रग। इससे क्या होगा कि जो क्लोराइड चैनल्स हैं उनका कंडक्शन भी लंबे समय तक होगा और अल्टीमेटली आपका जो सीएनएस है वो डिप्रेस हो जाएगा। सिमिलर स्टोरेज है, well closed air tight container protected from light, और यूज है सेडेटिव हिप्नोटिक और Anticonvulsant, इसकी तरह यूज होता है। फिर नेक्स्ट है आपका ब्यूटाबार्बिटल। ब्यूटाबार्बिटल का एक सिनोनिम है ब्यूटाबार्बिटोन। यहाँ पर भी आप स्टूडेंट देखिए स्ट्रक्चर ऑलमोस्ट सिमिलर है, केवल ये एक साइड चेन हुई है, that is one methyl propyl. One methyl propyl की एक साइड चेन बस हमने लगाई है। ये व्हाइट कलर का कंपाउंड है, इसके क्रिस्टल कैसे फाइन माइक्रो क्रिस्टलाइन है, ये ओडरलेस है, टेस्ट में ये भी बीटर है और वाटर में सॉल्यूबल है। ठीक है, तो ये स्टूडेंट्स बेसिक आपका हो गया। आइए मैकेनिज्म देखिए, मैकेनिज्म किस तरह से है। ये भी आपका सिमिलर गाबा रिसेप्टर से जुड़ता है। जो क्लोराइड आयन के चैनल का ओपनिंग टाइम है उसको ये बढ़ा देता है। जैसे ही ये चैनल का ओपनिंग टाइम बढ़ाता है डिप्रेस हो जाता है सीएनएस, है ना। इसका मेटाबॉलिज्म आपका लीवर में हो जाता है, ठीक, because हमारी बॉडी इस ड्रग के लिए टॉलरेंस होती है, कंज्यूम करते जाते हैं तो बॉडी उसके लिए टॉलरेंस हैबिचुअल होता जाती है। इसी वजह से कंटिन्यूस टू वीक्स यूज करने के बाद ये जो ड्रग है ये अपनी एफिशिएंसी लूज आउट कर जाते हैं। को स्टोर करेंगे एयर टाइट कंटेनर में, प्रोटेक्टेड फ्रॉम लाइट। यूज इनका भी वही है student, same sedative hypnotic. Insomnia, कैसा शॉर्ट टर्म इंसोमनिया हो तो उसके ट्रीटमेंट में यूज होता है। इसका यूज है रिलीव ऑफ एंजाइटी। कब? जब कोई सर्जिकल प्रोसेस है, किसी पेशेंट का सर्जिकल प्रोसेस है और वो बहुत एक्साइटेड है तो उसकी एंजाइटी को कम करने के लिए यूज होता है। और बेलोडोना नाम का एक हर्बल प्रिपरेशन, उसके साथ उसके कॉम्बिनेशन में ये ड्रग दिया जाता है ताकि ये एंटासिड की तरह बिहेव कर सके। और अपने आप में ये ड्रग एक एंटी स्पैज्मोटिक है, जो आप स्टमक में स्पैज्म फील करते हैं उसको ट्रीट करने के लिए यूज होता है। नेक्स्ट ड्रग है हमारा Pentobarbital. इसका और एक नाम है पेंटोबार्बिटोन। सेम स्ट्रक्चर है, बस एक ये वही से साइड चेन अंतर है। पहले वाले में मिथाइल प्रोपाइल थी, मिथाइल ब्यूटाइल हो गया, ठीक, दैट्स इट, और कोई खास चेंज नहीं है स्ट्रक्चर में। तो व्हाइट कलरलेस क्रिस्टलाइन पाउडर है।
हाइग्रोस्कोपिक है, वाटर में सॉल्यूबल है, अमोनिया में सॉल्यूबल है, अल्कली हाइड्रोक्साइड है, कार्बामेट्स है। मैकेनिज्म कैसा है कि ये स्टिम्युलेट करता है गाबा रिसेप्टर को बाइंडिंग एट वेरियस साइट्स, बहुत सारे साइट्स में जुड़ जुड़ के गाबा को एक्टिवेट कर देता है। बस सेम मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। Storage well closed air tight container, protected from light. देखिए यूजेस किस प्रकार के हैं कि ये ड्रग आपके सेडेटिव hypnotics हैं। कब? जब इंसोम्निया शॉर्ट टर्म वाला है, कम देर वाला इंसोम्निया है वहां पर। दूसरा प्री एनेस्थेटिक मेडिकेशन, एनेस्थेसिया से पहले वाला मेडिकेशन है। स्ट्राइचिन नाम का एक हर्बल ड्रग होता है, उससे अगर पॉइजनिंग हो जाए तो उसके ट्रीटमेंट में यूज होता है। इसके बाद कुछ कन्वल्सिव सिंड्रोम्स को कंट्रोल करने के लिए यूज होता है। सेरिब्रल ब्लड फ्लो यानी कि हमारे सेरिब्रम का जो ब्लड फ्लो है उसको कम करने में यूज होता है। ओडीमा यानी वाटर रिटेंशन, सॉल्ट रिटेंशन का जो कंडीशन है उसको डिक्रीज करने में यूज होता है। और इंट्राक्रेनियल प्रेशर यानी क्रेनियल्स में जो प्रेशर है उसको कम करने में भी ये यूज। नेक्स्ट ड्रग जो अपने सिलेबस में है that is secobarbital. इसका नाम है क्यूनोबार्बिटोन और एक नाम है क्यूनोबार्बिटोन। देखिए यहाँ पर स्टूडेंट्स आपका एक छोटा सा चेंज हुआ है, ये देखिए C H two double bond C H, मतलब एलाइल ग्रुप आपने ऐड किया है, बाकी सब एज इट इज है, है ना। पहले वाले ड्रग में आपने वन मिथाइल ब्यूटाइल की चेन डाली थी, वो चेन एज इट इज है, और ऊपर जो सी टू एच फाइव आप डालते थे उसकी जगह पर यहाँ पर अलाइल ग्रुप आ गया है, दैट्स इट, और कोई चेंज नहीं है। ये ड्रग भी सेम वाइट कलर का है, हाइग्रोस्कोपिक है, थोड़ा सा बीटर टेस्ट है। इसका पीएच जो है 9.7 से 10.5 के बीच में, मतलब अब इसका पीएच जो है वो टुवर्ड्स बेस हो गया है। ये वाटर में सॉल्यूबल है, अल्कोहल में सॉल्यूबल। इसीलिए इसकी प्रॉपर्टी में हम क्या नहीं बता रहे हैं आपको कि ये कौन से हाइड्रोक्साइड्स में सॉल्यूबल है। ये किसी हाइड्रोक्साइड्स में सॉल्यूबल नहीं होगा बिकॉज रिएक्शन आगे का परफॉर्म नहीं होगा। मैकेनिज्म क्या है, ये भी क्या करता है, ये भी हमारे गाबा की जो फ्रीक्वेंसी है ओपनिंग की उसको बढ़ा देता है। गाबा ओपनिंग की फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, हमारे क्लोराइड आयन चैनल्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी और इससे अल्टीमेटली हमारे गाबा का रिसेप्टर रिस्पॉन्सेस जो है वो पोटेंशिएट होगा, बढ़ जाएगा। इसको भी well closed air tight container में रखते हैं, प्रोटेक्टेड फ्रॉम लाइट, लाइट से बचा के, है ना। सेम यूज है sedative hypnotic, treatment of insomnia, ये भी Anticonvulsant है, ये एक प्रकार का लोकल एनेस्थेटिक है और साथ में स्ट्राइचिन से होने वाली जितनी भी टॉक्सिक रिएक्शन है उन सब का एंटीडोट भी है। तो ये एक अलग यूज है antidote for strychnine toxic reactions. तो ये आपका बारबिट्यूरिक एसिड डेरिवेटिव्स हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग।
I hope आपको ये कंटेंट समझ में आया होगा। अगर आपको ये नोट्स चाहिए हो तो प्लीज़ आप हमारा ऐप सॉल्यूशन Pharmacy डाउनलोड करिए, वहाँ पर ये नोट्स अवेलेबल हैं। Thank you so much.